हेलो बच्चों, welcome to GanitAnk। क्या हाल चाल है, कैसे हैं आप सब लोग? बच्चों, कई लोगों से आपने सुना होगा ना, आपके पेरेंट्स, आपके टीचर्स, आपके फ्रेंड्स, यार MHTCET तो इजी है, अभी पहले JEE Mains पे फोकस कर, है ना, JEE Mains पहले कर ले, MHTCET तो हो जाएगा, बड़ा आसान सा है। ये बातें आपने सुनी होगी, राइट, है ना। तो क्या आप मानते हो कि JEE Mains से MHTCET actually बहुत ईजी है? Do you feel this? यार कमेंट करके बताना, राइट। और मैं अपना व्यू तो रखने वाला हूं with some logics, with some points. तो बच्चों, ऐसे बहुत सारी बातें मैं आपके साथ करने वाला हूं आने वाले दिनों में। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करना और अपना प्यार शो करना by liking the video. Like जरूर करिएगा, शेयर जरूर करिएगा अपने दोस्तों के साथ। चलिए, तो MHTCET JEE Mains से आसान है क्या, राइट राइट। तो JEE Mains से MHTCET easy होती है क्या, ये बड़ा क्वेश्चन है। और यार एक्चुअली इजी होती है क्या, देखते हैं। तो कुछ पैरामीटर्स है जिसपे हमें चेक करना चाहिए। पहला तो सिलेबस। सिलेबस में हम क्लियरली कह सकते हैं कि यार सर, जो हमारा JEE Mains का सिलेबस है, पता है आपको उसका सिलेबस कैसा है? अगर इस साइड जेई की बात करूं तो जेई का सिलेबस होता है इलेवेंथ भी और ट्वेल्थ भी, पूरा पूरा, वो भी सीबीएसई बोर्ड नेशनल लेवल का। तो सर चैप्टर के बहुत सारे चैप्टर्स है, काउंट बहुत बड़ा है, इलेवेंथ के सारे चैप्टर्स है, ट्वेल्थ के सारे चैप्टर्स है। अगर हम यहीं पे सीईटी की बात करें, MHTCET की बात, तो पता है हमें स्टेट लेवल के बुक्स वहां सर होता है सारा सिलेबस। तो ट्वेल्थ पूरा होता है, इलेवेंथ का ट्वेंटी परसेंट मतलब टेन चैप्टर्स ओनली अराउंड, है ना, एंड ट्वेल्थ पूरा, है ना, ट्वेल्थ पूरा आएगा। और ये स्टेट लेवल मतलब हमारा एचएससी बोर्ड का सिलेबस होगा। तो सिलेबस के हिसाब से हम कहेंगे कि जेई जो है उसको ज्यादा पढ़ना पड़ेगा। हाँ, जेई जो है वो डिफिकल्ट हो जाएगा क्योंकि सिलेबस बड़ा है। कोई चैप्टर का जो लेवल है वो सिलेबस वाइज यहाँ ज्यादा डेप्थ में होगा और कंपेरेटिवली। वैसे आजकल बहुत सारे टॉपिक के सिलेबस मैच हो चुके हैं, but still if you say yes, in this case JEE का सिलेबस ज्यादा बड़ा है, ग्रेटर देन वाला साइन हम लगा सकते हैं, ठीक है। तो सिलेबस में हम कह सकते हैं यार डिफिकल्ट तो जेई है क्योंकि ज्यादा पढ़ना पड़ता है। यस, नेक्स्ट कंपटीशन की बात करें तो पता है आपको जेई में, जेई में कितने लोग बैठे थे 2024 की अगर हम बात करें तो 2024 में अगर आपको पता हो अराउंड 14 लाख बच्चे, 14 लाख बच्चों ने एग्जाम दिया था जेई, फॉर्म फिल किया था, 10-12 लाख बच्चे बैठते हैं, यस। और वही अगर हम सीईटी की बात करें और वो भी PCM, हाँ PCM सीईटी की बात करें तो अराउंड 3.5 लाख 2024 में। तो कंपटीशन भी यहाँ बहुत ज़्यादा है क्योंकि इतने सारे बच्चे पूरे इंडिया से आप बैठते हैं, फॉर्म फिल करते हैं, राइट। हाँ, नंबर ऑफ कॉलेजेस की बात करें तो यहाँ बहुत सारे कॉलेजेस है क्योंकि यहाँ पे आईआईटीज में एडमिशन के लिए, एनआईटीज में एडमिशन के लिए, फिर और भी बहुत सारे कॉलेजेस हैं जो सेंट्रली फंडेड होते हैं, ट्रिपल आईटीज होते हैं, ठीक है, बहुत सारे कॉलेजेस होते हैं सर जो हमें जेई में एडमिशन के लिए हेल्प करता है। और यहाँ पे जो कॉलेजेस होते हैं हमारे महाराष्ट्र के 328 कॉलेजेस, राइट, यहाँ पर महाराष्ट्र के, ठीक है, उसके लिए यहाँ पर सारी कंपटीशन चल रही होती है। तो अगर अगेन कंपटीशन वाइज कहें तो यार अगर काउंट की बात करें, काउंट ज्यादा है, अगर रेशियो की बात करें तब भी हम कह सकते हैं यार इंजीनियरिंग कॉलेजेस बहुत है महाराष्ट्र में, तो अगेन जेई जो है यहाँ पे है ना, हम कह सकते हैं कंपटीशन वाइज भी जेई तगड़ा है। Yes, number of students, number of colleges, comparison ratio, हर बात करेंगे हम तो, ठीक है, लॉजिकली बात कर रहे हैं तो सर अभी तक तो जेई जीत रहा है, एकदम बराबर है, शायद जेई जीत जाएगा फिर तो। डिफिकल्टी लेवल की बात करें, ऑफकोर्स नेशनल लेवल का पेपर है और आपको पता है यहाँ पे राइट पे प्लस फोर माइनस वन होता है रॉन्ग के लिए, है ना, और अगर अटेम्प्ट नहीं किया तो जीरो होता है। बट यहाँ पर क्या होता है, Maths की अगर बात करें तो plus two zero, physics chemistry की बात करें तो प्लस वन प्लस वन और जीरो जीरो अगर निगेटिव की हो रही हो बात तो, ठीक है, यस सर। तो और एक बात करें कि यहाँ पे कितने क्वेश्चंस होते हैं, 75 क्वेश्चंस होते हैं, राइट, और यहाँ पे कितने क्वेश्चंस होते हैं, 150 क्वेश्चंस होते हैं, ठीक है। तो ये सारी बातें अगेन 25-25 क्वेश्चन है, लेकिन पेपर तो 300 मार्क्स का ही होता है और यहाँ पर 200 मार्क्स का होता है, ठीक है। तो ये सारी बातें होती है सर। तो since we have negative marking here, sir गलत करने पे सजा भी मिलती है जो कि सीईटी में नहीं मिलती। सीईटी में अगर गलत भी करो, तुक्का भी लगाओ तो लग गया तो बढ़िया, नहीं लगा तो जीरो है। तो अगेन डिफिकल्टी लेवल सर यही ज्यादा होगी ना, बिल्कुल ज्यादा होगी, है ना, डिफिकल्टी लेवल भी जेईई मेंस की ही ज्यादा होगी। यस बच्चा, तो अगर देखा जाए तो यार जेईई मेंस तो फिर डिफिकल्ट है, है ना। यस, आगे बढ़ते। अच्छा क्वेश्चंस कैसे, तो अगेन जेईई मेंस के क्वेश्चंस तो डिफिकल्ट होते ही है, बट क्या आप लोगों ने ये रियलाइज किया है कि पिछले तीन साल से MHTCET में Maths का लेवल, यस मैं स्पेसिफिकली कहता हूं बेटा, Maths का लेवल जो है वो जेईई मेंस का और सीईटी का सेम हो गया है। यस, है ना। मैं बहुत, आप बोलोगे सर दो चार क्वेश्चन आते हैं तो आप क्या लेवल ही चेंज कर रहे हो क्या? नहीं बच्चा, अगर आप पेपर कोई भी एनालाइज करते हो 50 में से अराउंड 17-18 क्वेश्चंस आपको मिल जाएंगे जो जेईई मेंस के प्रीवियस हो जाएंगे या फिर जेईई मेंस के लेवल पे चले जाएंगे। यस बच्चा लोग, Physics Chemistry में मानता हूं अभी भी Physics Chemistry का लेवल कम है। यस, इनफैक्ट जेईई में भी लेवल गिरा है कोविड के बाद से। Physics Chemistry, Physics जो पहले आता था कोविड से और अब जो आता है उसमें भी बहुत फर्क है मेरे प्यारे बच्चों। जेईई मेंस में ही Physics का लेवल जो है वो ड्रॉप हुआ है, इजी आने लगा है, है ना। थोड़ा सा नेशनल लेवल जब से एनटीए पेपर सेट कर रहा है तो थोड़ा सा ना जो सीबीएसई लेवल की तरफ गया है, राइट। तो अगर आपको यकीन नहीं आता चलिए कुछ क्वेश्चंस कराता हूं मैं। ये क्वेश्चंस जेईई मेंस 2024, जेईई मेंस के भी है और सीईटी 2024 के भी है। ये पहले जेईई मेंस का है और अभी ये सीईटी 2024 में आया हुआ है। सीईटी 2024 में आया इंटीग्रेशन का, as it is question JEE Mains के पूरे के पूरे यहाँ पूछे जा रहे हैं, राइट, पूरे के पूरे। कोई जेईई मेंस की अगर तैयारी कर रहा हो तो उसे याद होगा, पता हो चल रहा होगा, अरे हाँ ये 2019 का क्वेश्चन है, 2018 का क्वेश्चन है, 2020 का क्वेश्चन है, ये वेक्टर्स के क्वेश्चंस है ना। अगेन ये जेईई के क्वेश्चन है सारे के सारे जो कि 2024 सीईटी में आए हुए हैं, राइट। ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन है, मैं तो चार पांच लेकर आया, ऐसे कई क्वेश्चंस है।
एक पेपर उठाओगे, एक पेपर में आपको सत्रह अठारह क्वेश्चंस मिल जाएंगे जो जेई मेंस के सीधे सीधे MHTCET में आ रहे हैं। तो Maths का लेवल जो है जेई मेंस की तरफ गया है। यस बच्चा लोग, तो अगर हम क्वेश्चंस के बारे में बात करें तो क्वेश्चंस का लेवल बहुत ज्यादा इंक्रीज हुआ है फॉर MHTCET। और एक खास बात यह है कि यार MHTCET में हमें 50 50 50 मतलब 150 क्वेश्चंस करने होंगे इन 2 आवर्स, राइट। और वहीं पे अगर हम जेई मेंस की बात करें तो 75 क्वेश्चंस करने होते हैं इन 3 आवर्स। तो जो सीईटी है it's more about speed. CET में स्पीड की बात ज्यादा हो रही होगी, है ना। ये सीईटी की बात चल रही है, इस साइड में हमेशा सीईटी के बारे में लिखा है। और वही अगर जेई की बात करें तो जेई में इट्स मोर अबाउट एक्यूरेसी, कि आप कितना एक्यूरेसी के साथ चल रहे हो। तो बच्चा लोग, है ना, बहुत बहुत जरूरी है कि हमने प्रैक्टिस करी हुई है क्या उस लेवल के क्वेश्चंस की, ताकि हम एग्जाम में जाए और हमें फटाफट क्लिक हो जाए और तभी हम आगे बढ़े, राइट। तो बहुत बहुत खास बात यह है कि यार it's more about speed in MHTCET, it's about accuracy in JEE Mains, ठीक है। तो सर इस हिसाब से क्या मैं कह सकता हूँ MHTCET भी तगड़ा एग्जाम है। हाँ, अभी तक हम कह रहे थे यार सीईटी इजी होती है, इजी होती है, इजी होती है। अब थोड़ा थोड़ा लगने लग गया ना आपको कि शायद जेई मेंस और MHTCET में इतना डिफरेंस नहीं है। यही मैं रियलाइज कराना चाह रहा हूं आपको। और अब आखिरी बात जो मैं कहूंगा, ये तो पूरा पूरा आपको रियलाइजेशन करा देगा। अगर एग्जाम इजी भी है, बात तो टॉप कॉलेज में जाने की हो रही है ना, आपको टॉप कॉलेज में जाना है, टॉप ब्रांच लेना है, और अगर आपको ऐसा करना है, अज्यूम करो कि आप सीओईपी में टॉप कॉलेज है अपना पुणे का, और वहां पर आप कंप्यूटर लेना चाहते हो, आपको पता है कितना चाहिए वहां पे स्कोर? देखिए 99.96 आपका स्टेट रैंक 100 के अंदर होना चाहिए, तब जाके आपको सीओईपी में कंप्यूटर मिल रहा है, राइट। ये कट ऑफ है अभी के इस साल के। आप देखो अगर कंप्यूटर आपको पीआईसीटी में चाहिए तो 99.75 अराउंड 500 के आसपास आपका रैंक चाहिए। वीआईटी में अगर चाहिए तो 99 परसेंटाइल अराउंड 2800 के आसपास आपका रैंक चाहिए। मतलब जो साढ़े तीन चार लाख बच्चे बैठे उसमें आप पहले चार पांच हजार में आने चाहिए। कमिंस में अगर आप लड़की हो और एक गर्ल्स कॉलेज है वहां जाना हो तो 99.21 पे कट ऑफ है। पीसीसीओई अगेन वालचंद सांगली का भी कट ऑफ ऐसा ही है। अब कुछ बच्चे यहाँ पे वालचंद सांगली के लिए भी ट्राई करेंगे तो उनका भी कट ऑफ यही है कि आपको 3000 के आसपास, 3500 के आसपास रैंक चाहिए अगर आपको बेस्ट ब्रांच चाहिए जो कि कंप्यूटर मानी जाती है। IT, AI, ENTC कोई भी चाहिए तो you have to be in first five six thousand people, और पहले पांच छह हजार में आने के लिए आपका परसेंटाइल होना चाहिए 98। तो 98 परसेंटाइल अबाव लाना पड़ेगा, तब जाके आप पुणे में कोई टॉप कॉलेज में एक अच्छा ब्रांच जो आपको चाहिए है वो ले पाओगे, राइट। और यही बात अगर मुंबई की करें तो वो भी कहीं अलग नहीं है, सिमिलर ही है। देखो 100 के आसपास रैंक लाना पड़ेगा, एसपीआईटी के लिए 500 के आसपास, डीजे सांगवी के लिए अगेन 1200 के आसपास, थाडोमल, वेसिट। तो आप देखते हो 98 अबाव जाना ही पड़ेगा। तो अगर आपको अगेन वही बात 5000 के आसपास रैंक लाना है, 98 परसेंटाइल क्रॉस करना पड़ेगा। तो भाई साहब कंपटीशन बहुत है, तो जो भी कहेगा ना MHTCET exam easy है, उसको कहना भाई और टॉप कॉलेज में जाने के लिए तगड़ा कंपटीशन है। तो अगर ऐसा कोई कहता है कि यार MHTCET तो बहुत ईजी है, हो जाएगा आराम से, आपका क्या आंसर होगा? आप बता सकते हो कमेंट होकर, कमेंट करके, अरे भाई हो जाएगा वो जाएगा, ऐसा बिल्कुल नहीं है। अभी से करना पड़ेगा, अभी से लगना पड़ेगा, राइट। ऐसा नहीं है कि आखिरी एक दो महीने में हो जाएगा। आपको जहां पहुंचना है वहां नहीं पहुंच पाएंगे अगर आखिरी दो एक दो महीने में करेंगे तो। बट अभी भी शुरुआत करते हो, अभी भी आप खुद पे भरोसा रखते हो और काम करना स्टार्ट करते हो, तो यस आप इन टारगेट्स की तरफ पहुंच सकते हो, राइट। तो अगर मैं समराइज करूं तो मेरा समरी यही है कि भाई साहब MHTCET को लाइटली नहीं ले सकते, पूरा एफर्ट पूरी जान लगानी पड़ेगी। सर जेई भी करूं क्या, MHTCET भी करूं क्या? जो बच्चे इस सोच में आखिरी टाइम पे हैं, आप खुद रियलाइज करो क्या आपका jee mains में कुछ आ रहा है, कुछ बन रहा है, जहां पे भी आपने एक क्लास लगाई है, कोचिंग लगाई है, वहां कैसे स्कोर्स आ रहे हैं? डू यू थिंक कि वहां पे 97 98 परसेंटाइल jee mains में क्रॉस हो रहा है? नहीं हो रहा है तो भाई साहब MHTCET को अपना मेन फोकस कर सकते हो, राइट। तो यही बात मुझे आपको बतानी थी, यही मुझे समराइज करना था कि MHTCET के लिए भी तगड़ा प्रिपरेशन जरूरी है, लाइटली नहीं लेना है, ठीक है ना बच्चा। तो विद दिस कोई भी क्वेरी हो, कोई भी क्वेश्चन हो, आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हो, है ना। व्हाट्सएप नंबर आपको मेरा पता ही है, है ना, नीचे भी दिख जाएगा आपको डिस्क्रिप्शन में, और कमेंट करके भी पूछ सकते हो जो भी आपको पूछना है। मैं आपके साथ हमेशा रहूंगा, आखिर तक रहूंगा, आपकी एग्जाम्स तक रहूंगा, ठीक है। अच्छे से काम करना है, खुद पे भरोसा रखना है और पॉजिटिवली आगे बढ़ना है with a smile. Take care, bye bye, thank you.